Hi I Muniza Riaz welcome to my channel. तो इस वीक हमने Ishq-e-Laa में देखा था कि किस तरह जो है ना Azka जो है ना अपने मोहसिन को एक ख़त लिखती है, जिसने मतलब जिसकी वजह से आज वो कॉलेज जा सकती है, अपनी पढ़ाई आगे पर कर सकती है डॉक्टर बनने की। तो इजहार करती है कि कैसे वो उसके लिए दुआ करती है, वो उसके लिए क्या मायने रखता है, आज उसकी वजह से वो पढ़ रही है, कितनी शुक्रगुजार है। वो ख़त लिखती है कि अगर उसकी ज़ुबान उसके सामने जब वो उनसे उससे मिले और उसके सामने वो अपनी बात का इजहार ना कर सके तो वो ये ख़त के ज़रिए उस तक अपनी बात पहुंचा सकती है। तो वो ये ख़त लिखती है बहुत प्यारा सा, मतलब अभी तो उसे पता नहीं है लेकिन जब आगे पता चलेगा कि वो Azlan है तो उसके लिए ये ख़त लिखती है। और Azlan को दिखाया कि बड़ा अपने जो उनके जो पुलिस फ्रेंड हैं उनके साथ वो बड़ा गुस्सा होते हैं कि किस तरह जो है ना ड्राइवर को उन्होंने छोड़ दिया है। और उसको यही, और ये बात गलत नहीं है कि वो उसे यही कहता है कि मतलब उसने उन पर ट्रस्ट करा तो उन्हें नहीं, उसे नहीं करना चाहिए था और सब बिके हुए हैं, इस तरह की बातें वो करता है। और पुलिस वाला जो मतलब जो उसका दोस्त है वो उसको रोकता है कि कुछ गलत नहीं करना, क्योंकि वो इतना गुस्से में है, उसे उसे ऊपर वाले पे नहीं है यकीन, क्योंकि उसे लगता है कि उसने जो दुआ मांगी थी वो उन्होंने कबूल नहीं की, ये सिस्टम इसकी हेल्प नहीं कर रहा है, तो उसे लगता है उसे ही कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ कोई भी इंसाफ के लिए कुछ नहीं कर रहा है, जो कि वो थोड़ा गलत है ऊपर वाले को लेकर। और यहाँ इसका दोस्त भी ये समझाने की कोशिश करता है कि किस तरह से जो है ना हमने उसे छोड़ा है, लेकिन किसी बड़े को पकड़ने के लिए कि वो कहाँ तक उसकी पहुँच है, जबकि वो जानता है कि उसकी पहुँच कहाँ तक है, लेकिन वो Azlan को थोड़ा रोकना चाहता है, लेकिन Azlan उसको ये बात बोल के जाता है। और आबिद को हमने देखा कि किस तरह से वो टैक्सी वाले को मतलब ये बताने की कोशिश कर रहा है कि वो कितना Azka की केयर करता है और Azka का मतलब वो जो है ना होने वाला शौहर है, क्योंकि टैक्सी वाला पूछता है कि भाई आप आप क्यों, कौन हो, तो वो इस तरह से बताता है कि जैसे मैं उसका होने वाला शौहर हूँ तो तुम्हें उसे टाइम पे पहुँचाना है, टाइम पे लाना है, मतलब ऐसा ना समझे वो कि उसका कोई नहीं है जो कि, और उसका नंबर भी ले लेता है कि ताकि उसे फ़ोन कर सके, और डांटता है। और अब Azka जब आती है ना तो जाहिर सी बात है वो तो उसे पसंद नहीं करती है, तो वो उसे बोलती है कि अपने काम काम से काम रखें, और ड्राइवर से भी कहती है कि इसकी बातों पर ध्यान नहीं दिए, तो वो भी समझ जाता है कि भाई हाँ लग ही रहा था कि ये कुछ ध्यान देने वाला बंदा है नहीं। तो वो होते हैं ना वो जो सड़क छाप आशिक, जो वो बस उन्हें लगता है कि उन्हें पसंद है तो बस वो उनकी जिम्मेदारी हो गई है, वही वो आबिद का करेक्टर ऐसा ही है कि वो पीछे ही लग गए हैं Azka के। और अजान जो है वो शीरी मतलब वो जो Shanaya की मॉम से जानना चाहता है कि भाई उस दिन क्या हुआ था, Shanaya ने उस दिन क्या किया था पूरा दिन, तो वो सारी उसको तफसीलात बताती हैं कि वो किस तरह सुल्तान के घर गई थी और सुल्तान की वाइफ ने केस वापस ले लिया था। तो हमने ये देखा। और फिर जो है Zain जो हैं, Zain जो है ना वो तो पहले दिन से हमने देखा कि किस तरह से उनकी नज़र जो Azka पे पड़ गई है, तो पहले दिन से ही वो उनके ऊपर फिदा हो चुके हैं। और वो कहता है कि Azka को कि वो जो है ना अलग है, सबसे सिंपल है, ऐसी ही रहे जैसी वो है, मतलब डिफरेंट है सब लोगों से जिस तरह से और लड़कियां हैं। और अपने बारे में जानना चाहता है, मतलब कि वो जानना चाहता है कि Azka क्या सोचती है उसके लिए। भाई अगर आपने सोच लिया है Azka के लिए कुछ, तो ज़रूरी नहीं है ना कि Azka भी वही सोचे, ठीक है ना। तो वहाँ आबिद एक हैं वो अलग तरीके के, ये ज़रा पढ़े लिखे आशिक जो एक ही जल्दी मतलब उनको लगी हुई है कि बस Azka मिली है तो मैं जल्दी जल्दी से जो है ना अपनी बातों का इजहार कर लूँ। और Azka तारीफ़ करती है कि आप उन लोगों जैसे नहीं हैं, मतलब दूसरों जैसे जिनसे बात करने का भी मन नहीं करता है ना, तो वो उस तरह से नहीं लगता है, तो वो थोड़ी तारीफ़ करती है। और वो उसके दिल दिमाग में वो चीज़ नहीं है जो Zain के दिल दिमाग में है। और Zain, Zain काफ़ी फास्ट जा रहे हैं। अब, अब लगता है उनको भी पता चल गया अब Azlan की एंट्री होने वाली है, तो मैं ना ये जो थोड़ा बहुत टाइम मिला ना इसमें अपने नंबर बढ़ा लेता हूँ। तो वो <laughs> इजहार करते हैं अपनी बात का, मतलब थोड़ा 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 करके। और Azka को जब मतलब उनका एक्सीलेंट अटेम्प्ट होता है, सब क्लास में सभी अच्छा करते हैं, लेकिन Azka को ज़्यादा एक्सीलेंट अटेम्प्ट होता है तो Zain कोई चांस नहीं छोड़ता। जैसे मैंने बोला Azka से फ्लर्ट करने का, Azka की कामयाबी Zain की कामयाबी है, ऐसा वो बोलता है। और जो उनकी फ्रेंड है हमना Azka को छेड़ती रहती है, उनका ये इस तरह से छोटे छोटे सीन अभी चल रहे हैं। तो कहती है Zain को कि Azka से मोहब्बत हो गई है, इस तरह की बात। और हमने देखा कि Azlan की मॉम जो है ना जब Azlan पे पढ़ के फूकती, क्योंकि उसका तो नहीं है ना। और फिर जब आप क्या होता है, जब भी आपके साथ कुछ ऐसा होता है तो आपका थोड़ा ट्रस्ट ये जाता है कि आ, मतलब मैंने तो दुआ की थी और ऊपर वाले ने कबूल नहीं की, लेकिन उनका, उनका अलग त-, वो जिस तरह से सोचते हैं ना, हमारी सोच भी नहीं पहुंच सकती। हमको लगता है हमने तो बोला था और उन्होंने हमारी कबूल नहीं करी बात, लेकिन उनको पता है क्या सही था क्या गलत है। और उ-, मैंने जैसे बोला उनकी सोच से तो नहीं हमारी सोच पहुंच सकती है। तो यही बात जो है ना वो पढ़ के फूकती हैं तो Azlan कहता है इनसे कुछ नहीं होगा, मतलब फूकों से कुछ नहीं होगा। और उसकी मॉम कहती है कि ये, अ, फूके नहीं दुआ है, तो ये दुआ है और तुम अपने यकीन से, अ, चलो और मैं अपने यकीन से चलती हूँ। तो Azlan कहता है Shanaya को मारकर क्या मिला, मतलब ऊपर वाले को उस, उसको मार के क्या मिला है। तो उसको दुख है कि अभी तो ज़िंदगी शुरू हुई थी उसकी और उसे ज़रूरत थी Shanaya की, तो उसने दुआ की थी और अल्लाह ने कबूल नहीं की, उसे ये दुख है। तो आप पूरा टाइम तो इतने, अ, इतना अल्लाह के करीब नहीं जाते थे, जब भी आपको ज़रूरत पड़ी आप गए और आपने चाहा कि जब मैं बोल रहा हूँ वो मुझे दे दे, तो जब भी वो भी चाहता है हम उसको, अ, उसका जिक्र करें, उसके ऊपर ट्रस्ट करें, तो तभी हम भी तो नहीं करते हैं। तो मगर उसमें क्या भलाई है वो हमें अभी पता नहीं चलेगी और बाद में पता चलेगी। तो Azlan को लगता है कि कोई काम नहीं हो रहा तो इसमें इंसान की कोताही है, वो नहीं कर पाता है, इसलिए उसके साथ ऐसा हो रहा है। और उसकी माँ कहती है कि उसमें मसलहत होती है। तो इस तरह की उन दोनों की कन्वर्सेशन होती है। और फिर दिखाया कि Azlan को जो है ना फुटेज मिलती है, तो उससे पता चलता है कि सुल्तान की बच्ची को जो है अगवा किया गया था और जिसकी वजह से Shanaya उनके पास, अ, मतलब गई थी और Shanaya के पास उसका प्रूफ था, इस वजह से हारून ने उसको मरवा दिया, मतलब Shanaya को। और फिर जो है Zain Azka से बहुत मुतासिर है। Azka उससे सवाल करती है कि वो अपनी हर बात को उसकी बात से क्यों जोड़ जाता है, क्योंकि वो यही, वो अगर उससे कुछ क्वेश्चन करता है और वो अगर कुछ बोलती है तो वो भी यही, जैसे कि जब Azka की वो तारीफ करता है तो वो चाहता है कि Azka भी उसे बताए कि वो उसके लिए क्या सोचती है। तो वो कहती है कि मतलब जोड़ता है हर बात, और Zain उसे कहता है कि वो उसके लिए स्पेशल है। Azka को फिर अपनी फ्रेंड की बातें याद आती हैं कि वो जो कहती है उसको कि वो तुमसे मोहब्बत करता है, और वो कुछ कहे बिना चली जाती है। तो Azka की टैक्सी आ जाती है तो वो चली जाती है। Azka Zain के अल्फाज याद करती है, हमने देखा कि वो याद करती है और फिर अपनी दोस्त की भी बातें याद करती है कि मोहब्बत करता है और मुस्कुराती है। और फिर जब उसकी भाभी उसे मुस्कुराने का सबब पूछती है तो वो कहती है कि उसके अच्छे नंबर्स आए हैं, जिस पे वो खुश हो जाती हैं। और ये दिखाया हारून को बेटा देर से आता है तो उनको अपने बेटे की फिक्र है, और उनको फिक्र इसलिए भी है क्योंकि जो उसने किया उसके बाद उसके साथ बुरा होगा, लेकिन जब भी दूसरों के साथ किया तो वो एहसास नहीं हुआ। आपका बेटा आपके लिए इतना इम्पोर्टेंट है कि आपको उसकी फिक्र होती है कि उसे कुछ ना हो जाए, और जो लोगों के आपने दिल के टुकड़े छीन लिए हैं तो उसके लिए आपको दर्द नहीं है, उसका कोई एहसास नहीं है। उसके लिए आप अपनी औलाद की मोहब्बत में उसके साथ उसने जो गुनाह किया आप उसे बचाने में लगे हुए हैं। तो इसीलिए जब गलत करते हैं ना तो और धड़का लगा रहता है कि भाई कुछ हमारे साथ गलत नहीं, क्योंकि हम गलत करते हैं तो हमें ये धड़का तो लगा ही रहेगा। और यही चीज़ उनके साथ लगी हुई, क्योंकि उन्हें पता है कि उन्होंने गुनाह किया है, उन्होंने किसी का खून किया है, उनके हाथों उनके औलाद, मतलब उनके औलाद के हाथों किसी का खून हुआ है, उन्होंने किसी की औलाद छीन के खून करवाया है। तो गुनाह में तो सुकून नहीं मिलता है। तो वो उनकी मतलब उनको अपने बच्चे की फ़िक्र है। और फिर ये भी दिखाया कि Zain की स्टोरी, क्योंकि अभी ये Zain एंटर हुए हैं तो ऑब्वियसली अब इनकी भी एक स्टोरी दिखा रहे हैं कि उनकी बहन का रिश्ता नहीं होता, कैसे उनके पेरेंट्स परेशान हैं। और बाद में दिखाया भी कि Zain कैसे अपनी बहन को मनाता है, कहता है रोना नहीं है, वो नहीं चाहता है वो रोए, वो खुश रहे। और एक अच्छा सा भाई दिखाया उसे। और Azlan जो है ना वो Shanaya की खबर पर जाता है और कहता है कि अफसोस की बात है कि जब तुम जिंदा थी मैंने कभी तुम्हें फूल नहीं दिया और आज जब तुम नहीं हो तो तुम्हारी खबर पे लाके फूल बिछा रहा है। तो अपने दिल की बातें करता है कि उसके जाने से सब कुछ चला गया, मतलब Shanaya के जाने से जो उसका सक्सेस को लेके जुनून था, जो काम को लेके एक जज्बा था, वो सब कहीं खो गया और वो सब Shanaya के साथ चला गया है। तो जब भी जब वो काम करता था उस टाइम तो वो थी, तो ये असर पड़ता है कि जो आपका जीवन साथी होता है जब वो आपकी ज़िंदगी से चला जाता है तो वैसा नहीं रहता है जैसा उसके रहने से होता है। और उसने तो बहुत थोड़ा टाइम गुजारा है, बहुत लोग बहुत सालों गुजारते हैं और वो जानते हैं कि कितनी तकलीफदेह हो जाती है ज़िंदगी। Azlan जो है वो आप मतलब सुल्तान के घर जाते हैं तो आबिद से एड्रेस पूछता है और आबिद को तो लगी होती है कि भाई ये क्या चक्कर चल रहा है इनके घर आना जाना, तो वो तो फिक्र में हो जाते हैं। और Azlan सुल्तान के घर जाता है तो उनकी मॉम जो है ऑब्वियसली वो बंदा जो उनको कुछ समझता नहीं है वो उनके दर पर खड़ा है, तो उनके लिए तो बड़ी ही बात होती है। सब हैरान ही होते हैं कि वो आए और वो कहता है कि मैं ताज़ियत के लिए आया हूँ। तो जो है वो चाहते हैं कि भाई अब वो आए तो उसकी अच्छी खातिरदारी हो। वो Azka को भी बोलते हैं कि अच्छी से खातिर करना, अच्छे बर्तन में खाना है। मतलब ये एक होता है ना जो कोई बड़ा आदमी आपके घर आ जाए तो भाई आप चाहते हैं कि सब कुछ उसके लिए अच्छा हो, तो वो आ, होता है। और Azlan जो है ना वो Kanwal से पूछता है कि जब वो उनकी बेटी अगवा हुई थी तो रिपोर्ट क्यों नहीं लिखाई, और वो चीज़ उसको लगती क्योंकि वो तो बात किसी ने बोली ही नहीं थी और ये बात तो Azka ने Shanaya को बता दी। और इस तरह से वो हैरान होती है कि इसको कैसे पता इसकी बेटी अगवा हुई थी। तो उसकी ममता पर क्वेश्चन करता है कि आपकी बेटी अगवा हुई तो रिपोर्ट क्यों नहीं कराई, इस तरह की बात करता है। और नींद कैसे आती है क्वेश्चन करता है उसे। तो Kanwal कहती है कि आपकी कोई औलाद नहीं है तो आप क्वेश्चन कर सकते हैं क्योंकि आप जानते नहीं हैं कैसा होता है। और Azlan बहुत गुस्सा होता है कि उनकी वजह से ना Shanaya की जान गई। Kanwal कहती है आप तो बड़े पैसे वाले हैं, बिल्कुल सही बात कि आप इतने पैसे वाले हैं, आपने क्या कर लिया, आपकी बीवी को तो जो है ना भरी सड़क पे मारा गया, बचा भी नहीं सके आप। अजलान कहता है कि कानून का सहारा लेना चाहिए था वो। और कंवल कहती है कि Shanaya को मना किया था, हाथ जोड़े थे उससे कि मत पड़े इसमें। और अजलान कहता है सुल्तान की रूह भटकती होगी, उसकी कातिल आज़ाद हैं और गुस्से से घर से निकल जाता है। उसे जो लगा उसने अपने हिसाब से, क्योंकि वो भी चोट खाया हुआ ही है और उसे लगा कि इनकी वजह से गए गई है Shanaya, इनके केस में इन्वॉल्व हुई, इस वजह से गई है। और फिर वो वो हाथ जो छोड़, मतलब केस इस तरह से छोड़ के भी बैठ गए हैं, तो वो चीज़ के लिए वो बोलता है कि भाई आपको कैसा लग रहा है, आप अपने ही बंदे के लिए आप लड़ रहे हो। तो उनको पता है कि वो कितने कमज़ोर लोग हैं और जिस तरह से उसकी बेटी को अगवा किया, तो एक माँ के लिए कैसा ही होता है कि अपनी बेटी जो है ना एक पराए मर्दों के, गैर मर्दों के हाथों में है, तो एक तो उस बेटी है, इज्जत की भी बात होती है और उनको ये फिक्र है। तो उसने अपने हिसाब से सोचा है और बिल्कुल सही सोचा है। उस टाइम पे उसके लिए वही फैसला ज़्यादा बेहतर था कि मेरी बेटी वापस आ जाए, क्योंकि वो उसके साथ कुछ ना करें गलत, उसको मार ना दें, उसकी जान की फ़िक्र है, उसकी इज्जत की फ़िक्र है। तो उस हिसाब से तो वो चीज़ अजलान नहीं सोच सकता है उनकी जगह खड़े होकर वो बात को, लेकिन जो जहाँ वो खड़ा था उसने भी तो हाथ पांव छोड़ दिए थे ना। वो तो उसकी माँ ने उसे हौसला दिया, उसे बोला तुम्हें लड़ना पड़ेगा, तुम्हें उसे इंसाफ दिलाना होगा अपनी बीवी को, तब वो उठा है, तब वो लड़ सकता है, वो ताकतवर है एक तरह से, उसका पैसा है, वो मर्द है, वो इस तरह की बहुत, ऐसा नहीं कि औरत कमज़ोर होती है, लेकिन उसकी बे, बेटी पे जब तक बात नहीं आई थी उसने फिर भी कंवल ने लड़ा, लेकिन जहाँ बेटी की बात आई तो वो भी डर गई। तो ये चीज़ होती है, इसका मतलब ये नहीं है कि कोई कमज़ोर होता है या नहीं चाहता है। तो वो अपने तौर पे बोल के गया और उन्होंने अपनी बात रखी और इस तरह से वो गुस्से से चला जाता है क्योंकि उसे लगता है कि इन्होंने जो है ना छोड़ दिया और गलत किया, अपने अपने ही बंदे के साथ इन्होंने गलत किया, मतलब सुल्तान के साथ, और उसकी रूह भटकती होगी। प्रोमो में हमने देखा कि कंवल रोती है कि पता नहीं वो दिन कब आएगा, अपनी नज़रों में भी मुजरिम है और अजलान साहब की भी। अजलान कहता है जाहिल और घटिया लोग हैं, उनकी औकात यही है, इनसे अब मैं उसी ज़बान में बात करूंगा जो इन्हें समझ आती है। ज़ैन को दिखाया कि ज़ैन Azka से कहता है कि तुम क्या ज़रा सा भी एहसास नहीं कि मैं तुम्हें कितना पसंद करता हूँ, तुमसे कितनी मोहब्बत करता हूँ। Azka हैरत से देखती है, मतलब सुनती है उसे। अजलान Azka से कहता है गाड़ी में बैठो, जब भी वो जारी होती है और बात करनी है। और।
फिर इस तरह से दिखाया कि Azka जो है ना चलती गाड़ी का दरवाज़ा में गाड़ी का दरवाज़ा खोल देती है और कहती कि गाड़ी रोकें, उसको उतरना होता है और Azlan कहता है कि मतलब ये क्या कर रही है। तो इस तरह का ये प्रोमो है। तो नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि Azlan और Azka का टकराव हमें देखने मिलेगा और ये बड़ा मज़ा आता है, मुझे तो बहुत मज़ा आता है भाई ऐसे टकराव वकराव देखने में ना, जहाँ एक चटक पटक सी लड़की हो और एक ऐसा ही हीरो हो और फिर इनके अंदर जो जंग होती है ना, उसमें मुझे तो मज़ा आता है। तो मज़ा आने वाला है अगले एपिसोड में। और ये एपिसोड अच्छी थी क्योंकि अभी अभी आहिस्ता आहिस्ता बीच में थोड़ा, जैसे मैंने बोला, थोड़ा डाउन गया था क्योंकि कुछ ज़्यादा ही केस में ये बहुत स्लो जा रहे थे, लेकिन अभी आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें चल रही हैं और अब देखते हैं आगे नेक्स्ट एपिसोड में क्या बात करना चाह रहा है Azlan, क्या बात होती है, क्यों Azka का इस तरह से रिएक्शन आता है, तो ये सब देखने में मज़ा आने वाला है। तो अगर आपको Ishq-e-Laa पसंद है तो प्लीज़ देखिए हम टीवी पे and keep watching my channel for reviews, discussions and lot more. And don't forget to subscribe, like, share and comment, and also click the bell icon.